हेलो दोस्तों, welcome to our channel ExamWarriors. Bihar शिक्षक नियोजन से रिलेटेड जो latest news है, शिक्षक नियोजन छठे चरण के लिए आवेदन फिर से, और जो शिक्षक का न्यूज़ है पहले से बनी मेधा सूची भी बदलेगी। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि बिहार शिक्षक नियोजन 2019 में माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षक नियोजन प्रारंभ की गई, जो अभी तक पूरा नहीं हो सका है। शिक्षा विभाग की ओर से छठे चरण की नियोजन प्रक्रिया में एक बार फिर से आवेदन प्रारंभ किया जा रहा है, यानी अब 2021 में छठे चरण के अभ्यर्थियों की नियुक्ति नहीं मिलेगी। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये बताऊंगा कि आज का latest news क्या है शिक्षक नियोजन छठे चरण से रिलेटेड, कि शिक्षक नियोजन का छठे चरण के लिए आवेदन फिर से होगा क्या, पहले से बनी मेधा सूची भी बदलेगी क्या, stet से रिलेटेड latest news क्या है और Bihar teacher niyojan से रिलेटेड latest news क्या है। इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, कृपया वीडियो को अंत तक देखिएगा। और जो दोस्त चैनल पे नए आए हुए हैं कृपया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि शिक्षक नियोजन से रिलेटेड जो लेटेस्ट अपडेट होगा वो, वो आप तक पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। जैसा कि मैंने कहा कि शिक्षक नियोजन के छठे चरण के लिए आवेदन फिर से होगा, ये आज का न्यूज़पेपर का हेडलाइन बना हुआ है कि माध्यमिक शिक्षकों को, जैसा कि आप देख रहे होंगे कि आपके स्क्रीन पे ये दिख भी रहा होगा कि माध्यमिक शिक्षकों की नए सिरे से बहाली होगी। ये हिंदुस्तान पेपर का पटना का न्यूज़ है आज का ये, कि राज्य सरकार के शिक्षा विभाग ने प्रदेश के सरकारी माध्यमिक, उच्च माध्यमिक, हाई स्कूल और इंटर स्कूलों के लिए तीस हज़ार बीस पदों पर चल रही छठे चरण की नियोजन की प्रक्रिया को तत्काल प्रभाव से रोक दिया है। दो जुलाई को जारी शेड्यूल पर रोक लगाते हुए अब नए सिरे से बहाली की प्रक्रिया की घोषणा की गई है। इसके तहत दो अगस्त से रिक्त पदों की गणना से लेकर के अगले पाँच महीने में दस दिसंबर तक अंतिम रूप से चयनित मेधा सूची को जिले में जिले के एनआईसी की वेबसाइट पर अपलोड की जाएगी। उसके बाद जिले काउंसलिंग और नियुक्ति पत्र वितरण को अंजाम देगी। पटना हाईकोर्ट के आदेश के अनुसार, यानी कि आदेश के अनुपालन में शिक्षा विभाग ने शुक्रवार को नया नियोजन शेड्यूल जारी किया। अधिसूचना मुताबिक नियोजन इकाइयां नए सिरे से एक जनवरी 2019 से तीस जून उन्नीस दो हज़ार उन्नीस की अवधि की रिक्त की गणना करेगी। इससे नियुक्ति होने वाले पदों की संख्या भी बढ़ जाएगी। छब्बीस दिसंबर छब्बीस सितंबर 2019 तक नियुक्ति की अर्हता रखने वाले stet उत्तीर्ण अभ्यर्थी रिक्त पदों के विरुद्ध 18 अगस्त से 17 सितंबर तक आवेदन के पात्र होंगे। यानी कि जैसा कि हमने कहा कि अब जो बहाली है वह नए सिरों से होगी। इसके अलावा देखिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है आज के न्यूज़ में कि सरकार ने 2 जुलाई को घोषित नियुक्ति शेड्यूल पर रोक लगाई, यानी जो शेड्यूल 2 जुलाई को घोषित किया गया था उस पर रोक लग गया है। पटना हाईकोर्ट के आदेश के अनुपालन में की गई है ये कार्रवाई। अब जून 2019 तक की रिक्ति की होगी गणना। रिक्त पदों पर 18 अगस्त से 17 सितंबर तक होगा आवेदन। 30 जून तक उपलब्ध रिक्तियां छठे चरण के नियोजन में शामिल होगी। इसका मतलब है कि छठे चरण में रिक्तियों की संख्या बढ़ेगी और जो मेधा सूची है वह 10 दिसंबर तक आएगी। इसीलिए हम कह सकते हैं कि छठा चरण का जो वैकेंसी है इसकी प्रक्रिया आपको दिसंबर में कंप्लीट होगी, यानी 2021 में पूरी नहीं हो पाएगी, 2022 जनवरी तक ये पूरा हो पाएगा। इसके अलावा एक और न्यूज़ है इसमें कि महिलाओं के लिए सीट आरक्षित, अंक में छूट नहीं, यानी सीट आरक्षित होगा लेकिन अंक में कोई छूट नहीं दी जाएगी। जैसा कि आप देख रहे होंगे इस पेपर में लिखा हुआ है कि शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि सरकार ने सभी नौकरियों में महिलाओं का के लिए पैंतीस प्रतिशत का आरक्षण दे दिया है। उनके लिए आरक्षित पद किसी भी हाल में महिला अभ्यर्थी से ही भरा जाना है। लिहाजा अब stet में अलग से पाँच प्रतिशत की छूट देने की कोई मतलब नहीं है। मंत्री विधान परिषद में शुक्रवार को प्रोफेसर संजय कुमार सिंह के अल्पसूचित प्रश्न का उत्तर दे रहे थे। कहा कि stet 2011 में महिलाओं की उत्तीर्णांक में पाँच प्रतिशत का लाभ दिया गया है, जिनका नियोजन अभी हो रहा है। लेकिन stet 2019 उत्तीर्णता में सामान्य कोटि के लिए 50 परसेंट अंक, एस सी एस टी पिछड़ा वर्ग व दिव्यांग के लिए 45 परसेंट लाना अंक लाना निर्धारित था। महिलाओं को अलग से उत्तीर्णांक में पाँच परसेंट की छूट नहीं दी गई, यानी कि उसका सीट आरक्षित होगा लेकिन मार्क्स में कोई छूट नहीं दी जाएगी। चलिए अब अगले न्यूज़ की ओर बढ़ते हैं। अगला जो न्यूज़ है वो शिक्षक नियोजन से रिलेटेड कि जो shikshak bahali की पहले से बनी मेधा सूची भी बदलेगी, यानी जो पहले मेरिट लिस्ट बनी हुई थी छठे चरण की वो भी चेंज होगा। इस इस इसमें क्या कहा गया वो देख लेते हैं एक बार कि सरकारी माध्यमिक, उच्च माध्यमिक, हाई स्कूल, इंटर स्कूलों के तीस हज़ार बीस पदों पर चल रही छठे चरण की नियोजन प्रक्रिया को तत्काल प्रभाव से रोक दिया गया है। नया नियोजन शेड्यूल जारी कर दिया गया है। इसमें stet 2011 में उत्तीर्ण अप्रशिक्षित अभ्यर्थी जो बीएड सत्र 2016-18 तक में नामांकित और उत्तीर्ण हों तथा 26 सितंबर 2019 तक जिनके परीक्षाफल प्रकाशित हों, वे ही नियुक्ति हेतु आवेदन के पात्र होंगे। एक जुलाई 2019 को प्रारंभ नियोजन प्रक्रिया अंतर्गत जिन अभ्यर्थियों द्वारा पूर्व में नियुक्ति होती आवेदन किया गया उन्हें फिर से आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है, यानी कि जिन्होंने पहले आवेदन कर लिया है वो फिर से करने की उन्हें आवश्यकता नहीं है। छठे चरण के नियोजन में माध्यमिक, उच्च माध्यमिक नियोजन इकाइयों द्वारा मेधा सूची भी बदलेगी। हाईकोर्ट के निर्देश के अनुपालन को लेकर अब अर्थशास्त्र और राजनीति शास्त्र विषय में से प्रतिष्ठा यानी ऑनर्स होने पर सामाजिक विज्ञान विषय के लिए पाँच अंक जोड़ने का निर्णय छठे चरण के माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षकों के नियोजन में किया गया है, इसलिए पूर्व से बनी मेधा सूची बदलेगी। विज्ञान के लिए इतिहास और भूगोल में प्रतिष्ठा होने पर पाँच अंक जोड़ने का विभागीय विभागीय आदेश पहले से था। यानी कि जैसा कि आपने इस वीडियो में देखा कि दो न्यूज़ बहुत ही इम्पोर्टेंट था आज का, जो शिक्षक बहाली को लेकर के है, पहले से पहली दूसरा न्यूज़ ये है कि पहले से बनी सूची भी बदलेगी, मेधा सूची में भी चेंजेस आएंगे। और दूसरी बात कि माध्यमिक शिक्षकों की जो नियोजन है वो अब नए सिरों से होगी। तो देखिए दोस्तों, मैं आपके लिए इस वीडियो में जो बिहार शिक्षक नियोजन से रिलेटेड जो लेटेस्ट न्यूज़ है, आज का न्यूज़ है, वो आपको हमने बताया। तो चलिए, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो कृपया लाइक, शेयर और अपना कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा। और जो फ्रेंड्स हमारे चैनल पे नए आए हैं, कृपया वो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए आज की वीडियो में इतना रखेंगे, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।